अब Sensex की बात करें तो इस साल हमें काफी red lines दिख रहे हैं Saturn के साल में हम लोगों को बिलकुल encourage नहीं करते हैं short term trading में invest करें because Saturn is not about shortcuts brace for a market crash and एक रुपे की चीज़ 60 पैसे में भी मिल सकती है हम बिना किसी कारण नहीं कहते कि Saturn fast money या speculation को support नहीं करते दोनों 888 dates पर Sensex ने बड़े falls अनुभव किये चाहे वो 8th January 2024 हो या 17th January 2024 दोनों के total से भी 8 आता है 888 क्योंकि ना सिर्फ इन dates का primary और destiny number यानि total 8 है बलकि जो Capricorn period जारी है वो भी number 8 से गवन होता है अभी तो पूरा का पूरा 2024 बाकी है जिसके total से फिर 8 आता है दी थी ना हमने चेतावनी सारे intraday speculators को जैसा कि हमने कहा Indian economy अच्छा प्रदर्शन करेगी लेकिन उसका अंजाम ऐसा होगा कि Sensex थोड़े बहुत जट के महसूस करेगा लेकिन उसके बावजूद overall respectable position पर होगा कम से कम 2 से 3 बड़े market crashes होंगे जब बहुत से share लगभग आधे price पर भी मिलेंगे